हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Haryana police female constable की आपकी cut off के बारे में, आपकी क्या cut off रहने वाली है ऑफिशियल के आने के बाद और Normalisation का आपका क्या इफेक्ट होने वाला है cut off पर। तो आप सभी को पता है आपका जो क्वेश्चन था हंड्रेड क्वेश्चन आपके आए थे एग्जाम में और हर एक क्वेश्चन आपका पॉइंट आठ नंबर का था, यानी कि अस्सी नंबर का आपका पेपर था। और जो फाइनल cut off लगेगी आपकी सौ मार्क्स में से लगेगी, जिसमें आपके बीस नंबर सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के हैं। तो बात करते हैं हम जनरल कैटेगरी की। जो बच्चा जनरल कैटेगरी से है, जिन्होंने सौ क्वेश्चंस में से, ठीक है, साठ से लेकर बासठ क्वेश्चन तक जिनके ठीक हैं, ऑफिशियल की आने के बाद वो अपने आप को सेफ समझ सकता है, ठीक है। यानी कि पॉइंट आठ से आप गुना करेंगे तो cut off आपकी क्या रहेगी, अस्सी में से अड़तालीस, उनचास पॉइंट छः होगा, यानी कि आप लगा सकते हैं अड़तालीस से पचास के बीच में अस्सी में से। जो फाइनल आपकी cut off रहती है दस नंबर का इंक्रीमेंट रहता है, जैसे कि आपका क्लर्क में भी रहा था। जनरल में साठ जिसके नंबर थे वो बुलाए गए थे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। जो फाइनल cut off थी आपकी उनहत्तर सत्तर गई थी, यानी कि नौ से लेकर दस नंबर तक का आपका इफेक्ट होगा। तो यानी कि जो आपकी cut off जाएगी अट्ठावन से लेकर साठ नंबर तक जा सकती है सौ नंबर में से, ठीक है। तो जो बच्चे आपके इस में लाई करते हैं तो अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है, वो फिजिकल की तैयारी अपनी कर सकते हैं। ये एक आइडिया है मेरी तरफ से, ठीक है। नेक्स्ट है ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी के बच्चे हैं, ठीक है, उसके लिए जो cut off है वो क्या रहेगी, जिन बच्चों के क्वेश्चन सत्तावन से लेकर अट्ठावन तक ठीक हैं वो अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। वो अपने आप देख सकते हैं कि पॉइंट आठ से गुना कर सकते हैं, अपने मार्क्स देख सकते हैं। जो बीसीए के बच्चे हैं जिनके क्वेश्चन चौवन से लेकर पचपन तक ठीक हैं वो अपने आप को सेफ समझ सकते हैं बीसीए कैटेगरी के। बीसीबी की कैटेगरी के हैं जो, उनकी cut off तो थोड़ी ज़्यादा जाती है ए से, तो ये अपने आप को देख सकते हैं पचपन से लेकर सत्तावन तक, ज़्यादा फर्क नहीं होने वाला, एक दो क्वेश्चन का ही होने वाला है, ठीक है, क्योंकि आपकी वैकेंसीज कम है, ठीक है। तो पचपन से लेकर सत्तावन क्वेश्चन जिन बच्चों के ठीक हैं वो अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। नेक्स्ट है एससी कैटेगरी के। एससी कैटेगरी के जो बच्चे हैं जिनके अड़तालीस से लेकर पचास तक क्वेश्चन ठीक हैं वो अपने आप को बिल्कुल सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। एक और आपकी कैटेगरी है एक्स सर्विसमैन डिपेंडेंट की, इसमें जिस बच्चों के तैंतीस से लेकर पैंतीस तक क्वेश्चन ठीक है वो अपने आप को बिल्कुल सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो थी बात cut off को लेकर, ठीक है। अब आपका एक नया जो आपका ऑफिशियल नोटिस आया है उसमें उन्होंने क्या बोला है कि जो आपके मार्क्स आएंगे वो Normalisation के तहत आएंगे, ठीक है। और Normalisation में जो परसेंटेज यूज करेंगे उन्होंने वो साइट पर डाला हुआ है। अब हम बात करते हैं Normalisation का फंडा क्या है। ये सभी ने देख ली cut off क्या है। Normalisation के बारे में हम समझ लेते हैं। Normalisation देखिए, आप सभी को पता है कि जो आपका मार्क्स जो पेपर था अठारह उन्नीस को था, ठीक है, इवनिंग शिफ्ट उन्नीस, मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट।
ठीक है। तो इसमें जो एग्जाम था आपका इजी था, इसमें थोड़ा था मॉडरेट था, ये हम is moderate, थोड़ा सा मॉडरेट टू टफ कह सकते हैं, ज़्यादा टफ भी नहीं था। लेकिन हम बात करते हैं, Normalisation समझते हैं है क्या। मान लीजिए 18 जो इवनिंग शिफ्ट के बच्चे हैं उनके अटेम्प्ट गए हैं 65 से अबव, ठीक है। इसमें जो बच्चों के अटेम्प्ट गए हैं 60 के आसपास गए हैं, इसमें जो अटेम्प्ट गए हैं 55 से 60 के बीच में गए हैं एवरेज अटेम्प्ट, ठीक है। एवरेज अटेम्प्ट की बात कर रहा हूं मैं। मान लीजिए इसी में आपके Normalisation आपका लग गया, Normalisation अब होगा क्या, Normalisation क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है, उसके आधार पर उनका एक परसेंटेज आता है जिससे वो मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस पर जो सबसे इफेक्ट पड़ेगा वो किस पर पड़ेगा, जो 18 तारीख को जिन बच्चों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, दो तरह के बच्चे हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है यानी कि 60 से ऊपर, उनको फायदा होगा, उनके मार्क्स ना तो घटेंगे ना ज्यादा बढ़ेंगे। यहां पर जिन्होंने इजी शिफ्ट में भी गंदी परफॉर्मेंस यानी कि पुअर परफॉर्मेंस करी है, पुअर परफॉर्मेंस रही है, मान लीजिए जिनके 50 से 55 अटेम्प्ट रहे हैं, जनरल कैटेगरी हम लेकर चल लेते हैं, करने थे आपको 65 अटेम्प्ट लेकिन आप कर पाए 55 तक, तो उन बच्चों का क्या होगा, यहाँ पर मार्क्स जो होंगे वो डिक्रीज होंगे Normalisation से, ठीक है, डिक्रीज होने वाले हैं। हम बात कर लेते हैं टफर शिफ्ट की। मान लीजिए टफ शिफ्ट में जिस बच्चे ने यहां पर वो कर सकता था 65 क्वेश्चन, यहां पर वो कर पाया 55 से 60 के बीच में क्वेश्चन, ठीक है, तो पांच से दस, पांच से लेकर छह क्वेश्चन का डिफरेंस आ गया यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होगा, जिस बच्चे ने 60 क्वेश्चन लिए होंगे, ठीक है, या फिर 60 से 65 कह लेते हैं, इस टफ शिफ्ट में भी 60 से लेकर 65 तक अटेम्प्ट किए होंगे, जिसमें इजी शिफ्ट में 65 है, यहाँ पर टफ शिफ्ट में जिसने 65 क्वेश्चन किए होंगे उसके जो मार्क्स होंगे वो इंक्रीज होंगे, यानी कि बढ़ेंगे। ये आपका Normalisation का फायदा होने वाला है, ठीक है। और यहां पर जिस बच्चे ने 65 क्वेश्चन करने चाहिए थे, ठीक है, जिसकी तैयारी अच्छी थी उसने 65 क्वेश्चन कर दिए, लेकिन जिसकी तैयारी अच्छी नहीं थी उसने 57 58 किए हैं, उसके मार्क्स भी इसके कंपैरिजन में वो बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। यहां पर जिसने 60 से लेकर 65 किए हैं, ठीक है, उसके मार्क्स इस शिफ्ट में जिसने 55 से 60 किए हैं उनके लेवल में आ जाएंगे, ठीक है, ताकि आपका जो लेवल है एग्जाम का वो क्या रहे, आपका मेंटेन रहे। अब ये बात है आपकी लक की, ठीक है। Normalisation में आपका क्या होता है, बेसिक प्योर लक, साफ बात कहता हूं भी मैं, लक चलता है, ठीक है। एसएससी में भी जिन बच्चों ने एसएससी का एग्जाम दिया होगा वो अच्छी तरह जानते होंगे, ठीक है। इजी शिफ्ट में भी जो अच्छी परफॉर्मेंस करके आता है उनके नंबर इंक्रीज होते हैं, थोड़ी सी पुअर करके आए, वो एवरेज करके आए, उनके मार्क्स डिक्रीज होते हैं, ठीक है, ठीक है। एसएससी का जिन्होंने एग्जाम दिया होगा या फिर जो जिनके भाई बहन लगे होंगे वो अच्छी तरह से समझ सकते हैं इसको, ठीक है। ये आपका Normalisation का जो फंडा है ये होने वाला है, ताकि ओवरऑल जो है आपका जो लेवल है ठीक है, वो मेंटेन रहे Normalisation से, ठीक है। तो इस पर आपका cut off का ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, एक दो मार्क्स का ही आपका डिफरेंस आने वाला है, क्योंकि जो आपकी 19 तारीख की जो शिफ्ट थी उसमें जो पेपर थोड़ा सा हल्के हम क्वेश्चन कह लेते हैं, 4 से जो 5 क्वेश्चन है वो थोड़े से अलग थे और शिफ्ट के मुकाबले, ठीक है। तो ये बात थी cut off के बारे में। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए आपके ऑफिशियल की के अनुसार कितने मार्क्स बन रहे हैं, और अपनी फिजिकल की तैयारी के लिए आप अभी से जुट जाएं। अभी से आप जिन बच्चों की फिजिकल की तैयारी नहीं है वो अभी से स्टार्ट करेगा तो वो तभी फिजिकल क्लियर कर पाएगा, ठीक है। अब चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। आज की वीडियो में इतना ही, thank you.